Hello friends, welcome back to wit above par and let's just talk about the Nifty and Bank Nifty price action as well as the macro factors जो इस वक्त हमारे मार्केट्स को इम्पैक्ट कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, आज 27 OCTOBER को एक्सपायरी हो गई है OCTOBER मंथ की, OCTOBER सीरीज की। आज की जो मार्केट का सिनेरियो रहा है उसके ऊपर मैं nifty की वीडियो कल नहीं लेके आ पाया था, मैंने आपको इन्फॉर्म भी कर दिया था। लेकिन आज का जो मार्केट रहा है वो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग मार्केट है। ठीक है, मैं आपको एक बार ओवरव्यू बता देता हूं। ओवरव्यू इस तरीके से है कि हमारे यहाँ जो इंपॉर्टेंट बैंक्स एंड कंपनीज हैं उनके रिजल्ट आ चुके हैं, जिसमें से रिलायंस, एचडीएफसी बैंक जैसे बड़े दिग्गज कंपनी शामिल है। इसी तरीके से यूएस के अंदर भी अर्निंग सीजन चल रहा है एंड यूएस के अंदर कुछ एक बड़ी कंपनीज की अर्निंग आना बाकी है। मैं आपको बता देता हूं, एस एंड पी 500 को मुझे नहीं पता आप लोग क्या समझते हैं। एस एंड पी 500 जो एक इंडेक्स है यूएस के अंदर, ये जो इंडेक्स है इसके अंदर 500 कंपनीज हैं और ये जो 500 कंपनीज है, अगर आप इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन को लेते हैं तो ये तकरीबन 50% of the global market capitalisation को लेके बैठे हैं। इसलिए एस एंड पी 500 का रुख तय करता है कि मार्केट के अंदर तेजी बनेगी या मंदी आएगी। अब एस एंड पी 500 कल 0.74% की गिरावट के साथ बंद हुआ, लेकिन NASDAQ की बात करेंगे जो ग्रोथ स्टॉक्स है वहां पर 2% की गिरावट थी। हम लोग बात करते हैं फेसबुक की, वो गिर, वो गिरा हुआ था, यानी कि उसके अंदर बहुत भारी गिरावट थी। अल्फाबेट यानी कि गूगल के अंदर भारी गिरावट थी, माइक्रोसॉफ्ट के अंदर भारी गिरावट थी। तो वहां पर जो ग्रोथ कंपनीज हैं, जो ग्रोथ सेक्टर है, वो पूरा अंडर प्रेशर आता हुआ दिखाई दे रहा है। इनफैक्ट ना ही केवल उनकी अर्निंग्स बल्कि उनकी जो फ्यूचर गाइडेंस है आने वाले क्वार्टर के लिए वो भी बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है। एंड सभी कंपनीज के ऊपर सबसे बड़ी जो मार पड़ रही है वो पड़ रही है इन्फ्लेशन की। वहां पर भी एक नेगेटिव इंपैक्ट अब कॉर्पोरेट्स पर आना शुरू हो गया है। तो ये ओवरव्यू है जिसकी वजह से मार्केट के अंदर आपको तेजी या फिर थोड़ा बहुत गैप डाउन गैप अप्स दिखाई दे रहे हैं। नाउ अब इंडियन मार्केट्स में क्या हो रहा है इसको आप बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं कि इंडियन मार्केट्स में पिछले कुछ दिनों से एफ आई एस का जो रुख है वो नर्म पड़ा हुआ है। नरम इन द सेंस कि वो बहुत ज्यादा एक्सेसिव सेलिंग नहीं कर रहे हैं, वो बाइंग कर रहे हैं। तो मैं प्राइस सेक्शन पे आऊंगा, टेक्निकल्स की बात करूंगा, थोड़ा सा पहले आपको वही चीजें दिखा देता हूं। तो एफ आई एस की सिचुएशन आज आप देखिए 2818 करोड़ की बाइंग रही है 27 OCTOBER को, और इसी के साथ में यहां पर सेलिंग जो थी, नेट सेलिंग, वो और भी ज्यादा कम हो गई है। हालांकि आज प्राइस सेक्शन में आपको दिखाऊंगा तो आपको दिखाई देगा कि लास्ट के जो 10 मिनट रहे हैं उसके ऊपर ही सारा का सारा आज गेम प्ले होता हुआ दिखाई दिया है। तो 2818 करोड़ की जो बाइंग आई है एफ आई एस की तरफ से अपने आप में एक बहुत इंटरेस्टिंग फिगर है एंड ये और मजबूती के साथ में दिखाई दे रहे हैं इंस्टीट्यूशंस हमारे मार्केट्स के अंदर, और शायद ये एक सपोर्ट का काम करेंगे आने वाले टाइम में भी। तो इसलिए हम लोग ये कह सकते हैं कि डाउनसाइड बहुत ज्यादा अनलिमिटेड नहीं है, लिमिटेड डाउनसाइड है। मार्केट नीचे की तरफ जा सकता है बट बहुत बड़े गिरावट होने के चांसेस नहीं है। यानी कि 15,200 से जो हमने एक बेस बनाया था वो अभी हमारे लिए काम कर रहा है, ये स्विंग अभी भी इंटैक्ट है एंड ऊपर के लेवल पर चलता जा रहा है। 1580 करोड़ की सेलिंग करी है डीआईएस ने, जो कि लाजमी हो जाता है जब ये लोग बाइंग करते हैं हेवीली, तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलती है। Now coming back on to the stock markets of US, US के अंदर अगर आप देखें तो एक पॉजिटिव शुरुआत हुई है। अभी जस्ट 15 मिनट पहले मार्केट्स ओपन हुए, सवा डेढ़ परसेंट की तेजी रही है Dow Jones के अंदर चल रही है, जो कल बिल्कुल फ्लैट था। एस एन पी 500 रिकवर हुआ है 0.24% की तेजी के साथ में, लेकिन NASDAQ के अंदर अभी भी गिरावट है तकरीबन 0.32% के हिसाब से अगर आप देखें तो। ऑल टुगेदर यहां से हमें पता चल रहा है कि NASDAQ की वजह से nifty आईटी जो है वो एक प्रेशर काम कर सकता है, प्रेशर के अंदर काम कर सकता है। इसके अलावा ऑल ओवर जो व्यू है मार्केट का वो बुलिश साइड में आता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि जो रैली बनी है वो थोड़ी सी और एक्सटेंडेड होती हुई दिखाई देगी। तो ये ओवरव्यू मैंने आपको बता दिया जो सिचुएशन है। एक और मैं पॉइंट यहां पर आपको दिखाना चाहता हूं जो कि है इंडिया विक्स का। इंडिया विक्स की अगर आप वैल्यू देखेंगे तो तकरीबन 2% आज भी गिर गया, 16.59 पर आ गया है। ये फियर इंडेक्स है एंड फियर इंडेक्स क्लियरली आपको क्या बता रहा है कि हम लोग 22 के लेवल से गिरकर पहुंच रहे हैं 16 के लेवल पर, जो क्लियर इंडिकेशन दिखा रहा है कि मार्केट के अंदर ऊपर की तरफ जो तेजी आई है उसके अंदर स्टेबिलिटी है, वो कहीं जाने वाली इतनी जल्दी नहीं है। ठीक है, तो एक स्टेबिलिटी की तरफ ये तेजी बन रही है। It means आपको इस साइकिल के अंदर जो 17,800 पर रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है वो एक इंपॉर्टेंट लेवल को आगे की तरफ अंजाम दे सकता है, जो 18,100 तक के लेवल होंगे, यानी कि फर्दर 300 पॉइंट्स की रैली आपको और nifty के अंदर देखने को मिल सकती है। अब ये तो हो गया देखिए मेन इंपॉर्टेंट ब्रीफ्स जो मैंने आपको बताया मैक्रो फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए, बाकी सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है समझना टेक्निकली, उसको हम लोग देखेंगे अब चार्ट्स के ऊपर। तो देखिए यहां पर आज की जो कैंडल की फॉर्मेशन है वो एक इनसाइड कैंडल फॉर्मेशन है, यानी कि प्रीवियस कैंडल का हाई एंड प्रीवियस कैंडल के लो के अंदर ही आज की कैंडल का हाई और लो है। यानी कि इस कैंडल का अगर अपसाइड ब्रेक होगा जो 17,811 पर है, या फिर इस कैंडल का डाउनसाइड ब्रेक होगा जो 17,637 पर है, तब आपको एक रैली देखने को मिल सकती है जो 200-300 पॉइंट तक भी nifty को लेती हुई, मतलब ले जाती हुई दिखाई दे। ठीक है, अगर 17,800 के ऊपर nifty निकलता है तो इस बार 18,100 के लेवल काफी ज्यादा उम्मीद है कि वो अचीव होते हुए दिखाई देंगे, यानी कि अगली जो प्रॉफिट बुकिंग है वो 18,100 पर ही आपको देखने को मिल सकती है। इन क्लोजिंग प्राइस के हिसाब से 17,737 के जो आज के क्लोजिंग प्राइस है। अब और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है वो थोड़ा सा देखिएगा कि सेकेंड एंड थर्ड ऑफ नवंबर को एफ की मीटिंग है, ठीक है। एफओएमसी की सेवंथ स्ट्रेट मीटिंग है, आठ मीटिंग्स जो होती हैं एक साल में उसमें से सातवीं मीटिंग है। एंड अगेन यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाने की बात, in fact rate of interest अगला जो होगा यूएस के अंदर उसके ऊपर डिसीजन आ सकता है। वो 75 बेसिस पॉइंट्स भी हो सकता है, 100 बेसिस पॉइंट्स भी हो सकता है। और हम लोग ये नहीं कहेंगे कि 75 बेसिस पॉइंट हुआ तो मार्केट नहीं गिरेगा, बिकॉज लास्ट टाइम भी इतना ही हुआ था, लेकिन मार्केट के अंदर बहुत जबरदस्त गिरावट आई थी। सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन में मैं इस बार भी लेके चल रहा हूं, कंसीडर इस बार भी कर रहा हूं कि भला ही 75 बेसिस पॉइंट बढ़े, भला ही 100 बेसिस पॉइंट तक वहां पर इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रेट ऑफ इंटरेस्ट, लेकिन मार्केट के अंदर एक जिटरनेस आ सकती है, मार्केट एक 600-700 पॉइंट तक का भी डिप दिखा सकता है। इसलिए हमें यहां पर कॉशियस होकर चलना चाहिए। लेकिन क्योंकि second of second and third November में अगर आप अभी देखें इन बिटवीन, तो हमारे पास में दो से तीन ट्रेडिंग सेशन बन जाते हैं, जिसमें एक तो कल ही ट्रेडिंग सेशन है हमारे पास ट्वेंटी का, देन हॉलीडे हो जाएगा सैटरडे संडे का, तो मंडे एंड ट्यूसडे मैं ये मान के चलता हूं दो और ट्रेडिंग सेशंस होंगे, यानी कि हम लोग लेके चलते हैं first and second of November. ये तीन ट्रेडिंग सेशन में अगर nifty फर्दर 300 या 250 पॉइंट्स मूव कर गया तो 18,000 प्लस के लेवल हमारे पास में अभी शुरुआत के ही नवंबर सीरीज में आते हुए दिखाई दे जाएंगे। बट इन केस अगर वहां से कोई गिरावट होती है तो उसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए कि हमारे पास में जो इंपॉर्टेंट लेवल है सपोर्ट के, वो इस कैंडल के लो लेवल्स ही होंगे जो 17,637 के हैं, ठीक है। तो ये आपका सपोर्ट बनेगा, यानी कि सत्रह हजार सात सौ पर जो मैंने लाइन मार्क करी है इसको हम लोग थोड़ा सा और नीचे की तरफ शिफ्ट करेंगे और ये हमारी लाइन अब यहाँ पर सपोर्ट का काम करती हुई दिखाई देगी 17,637 के ऊपर। अब आपको करना क्या है कि देखिए मार्केट में ये इनसाइड कैंडल को प्ले करना है। अगर ये ऊपर की तरफ ब्रेक हो रहा है तब आपको सीई बाय करके चलना है, अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक हो रहा है तो आपको पीई बाय करके चलना चाहिए। अगर आप मेरे से पूछें कि आपको प्रॉफिटेबिलिटी ज्यादा कहां बनेगी, कम टाइम में कहां बन सकती है, तो मैं समझता हूं कि अगर ये नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है, 17,637 के लेवल ब्रेक हो जाते हैं, तब आपका विक्स बढ़ेगा और उसके अंदर आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए, बहुत तेजी से पैसा बन सकता है। सिमिलर टाइप ऑफ सिचुएशन आज हुई है। अब मैं आपको लेके चल रहा हूं शॉर्टर टाइम फ्रेम के ऊपर। ये देखिए 15 मिनट का जो टाइम फ्रेम है, यहां पर बात करेंगे हम लोग किस टाइप की सिचुएशन है। तो लगातार आप देखिए दो दिन से क्या हो रहा है कि एक बड़ी गैप मिलती है, ठीक है। हालांकि ये जो गैप है ये तो मुहूर्त ट्रेडिंग सेशन की है, जब आप हमारे पास में एक घंटे का ट्रेडिंग था तो एक बड़ी गैप मिली। उसके बाद में मार्केट ने अगर आप देखें तो जो गैप था उस गैप को पूरी तरीके से एनगल्फ कर लिया, खा लिया। इसी तरीके से आज की अगर हम लोग बात करें, जो गैप दिखाई दे रहा है ये तकरीबन 135 पॉइंट्स का है nifty के ऊपर और ये गैप अप है। एंड इस पूरे के पूरे गैप को मार्केट सेशन ने आज कंप्लीट किया। ऑलमोस्ट अगर आप देखें तो इसका 90% हिस्सा जो है वो पूरी तरीके से एनगल्फ हो गया। एंड लास्ट की जो आधा घंटा बचा है, लास्ट के आधे घंटे में आप देखिए, क्योंकि 15 मिनट का कैंडलस्टिक चार्ट देख रहे हैं तो दो कैंडल्स आप देखिए, बेस बनाकर इस लेवल से एंड इस पूरी की पूरी गिरावट को आज कवर कर लिया गया। यानी कि लास्ट में तकरीबन 120 पॉइंट की तेजी आपको देखने को मिली है nifty के ऊपर, जबकि शुरुआत से ही आज एक्सपायरी के दिन लोगों ने 17,800 के ऊपर मार्केट को नहीं निकलने दिया और ये काफी हद तक एविडेंट भी था क्योंकि कॉल राइटर्स का एक बहुत बड़ा जमावड़ा यहां पर था। तो देखिए आज का जो मूव रहा है ये गिरावट वाला, इसको हम लोग क्लियरली ये चीज ही कह सकते हैं कि आज एक्सपायरी रिलेटेड इश्यूज मार्केट में हावी रहे। जैसे ही यहां पर पोजीशंस खत्म हुई लोगों की, मार्केट ने एक नए ट्रेंड में एक नई सीरीज में यहां पर आगाज किया एंड लॉन्ग बिल्डअप बना के गए हैं 17,700 एज वेल एज 17,800 के ऊपर। तो ये जो सिचुएशन बनी है यहां पर, अब इसके बाद क्या है कि ये लेवल निकल जाएंगे जो मैंने अभी आपको बताया 17,811 का। तो देखिए ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस अब क्रिएट हो गया है। ये रेजिस्टेंस निकलेगा तो आराम से आपको 18,000 एंड प्लस के लेवल्स nifty के ऊपर आते हुए दिखाई दे जाएंगे, क्लियरली दिखाई दे रहा है। यहां से एक बहुत अच्छा मोमेंटम है एंड डाउन साइड अगर जाता है तो देखिए इस लेवल के बाद ही कोई मोमेंटम आ सकता है। तो हमारे पास अपसाइड में पोजीशन बनाने के चांसेस बनेंगे जैसे ही nifty अपसाइड में निकलता है। तो इसी तरीके से हम अपनी एनालिसिस को देखते हैं कि अगर nifty फ्लैट ओपन होने के बाद में अपसाइड जाने की कोशिश करता है तो 17,811 तक हमें वेट करना है। ये लेवल डिसाइसिवली निकल जाए, 15 मिनट की क्लोजिंग इसके ऊपर हो जाए, तब हमें सीई बाय करके चलना है एटीएम के ऊपर एंड कल के कल आपको तकरीबन 100 से 150 पॉइंट का एक मूव देखने को मिल सकता है जो अगेन आपको इंट्राडे में बहुत अच्छा प्रॉफिट करा दे। अगर nifty यहां पर देखिए ये कंसोलिडेट हो गई, यानी कि फ्लैट ओपनिंग देने के बाद में नीचे की तरफ क्रैक अगर कर रहा है तो याद रखिएगा इमीडिएट सपोर्ट जो है ये लेवल क्रिएट करेंगे 17,720 के, ठीक है। अब फ्लैट ओपनिंग का मेरा मतलब है 17,760 के आसपास तो आपकी ओपनिंग ही हो रही है, ठीक है, ये आपकी ओपनिंग हुई, उसके बाद नीचे जा रहा है तो 40 पॉइंट नीचे ही आपको यहाँ पर सपोर्ट मिल रहा है, तो it means, it means कि आपको पी बाय नहीं करना है इमीडिएटली। यहाँ पर तो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएशंस हो सकती हैं, तब आपको इंतजार करना है कि 700, 720, 17,720 भी अगर निकल जाता है तब आप यहाँ पर सेल करेंगे एंड उस कंडीशन के अंदर आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है, because उसके बाद में जो अगला सपोर्ट है 17,635, 37 के आसपास का आता हुआ नजर आएगा और तब आपको ये जो एटीएम पर खरीदा हुआ पीई होगा वो बहुत ज्यादा अच्छा प्रॉफिट दिखा सकता है। अगर आज आप देखें तो आज बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर एक डाउन मूव आया। यहाँ पर अगर किसी ने पीई बाय किया होता तो एक कितना अच्छा मूव आपको देखने को मिलता है, यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देख पा रहे हैं तो ये 120 पॉइंट्स का मूव है जो आपको आज गेन करने को मिलता। इनफैक्ट अगर इसका 50% भी आप ले जाते, क्योंकि मैं जनरली क्या करता हूं, जब इतना बड़ा गैप क्रिएट हो जाता है और एक रेजिस्टेंस हमारे पास में इंपॉर्टेंट ऊपर के लेवल पर है और शुरू की तीन कैंडल ही क्रैक होती हुई दिखाई दे रही है, तो आपको पीई बाय कर लेना चाहिए था, ठीक है। तब सिचुएशन क्या होती है, हालांकि इसके लिए और भी बहुत सारे कंफर्मेशन लगाने पड़ते हैं, तो जब गैप का 50% एक्चुअली में कवर हो जाए तब आप लोग पार्शियल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो जैसे ही आज 50% गैप का कवर हुआ, यहां पर मैंने अपनी पोजीशन से एग्जिट किया, लेकिन काफी अच्छा प्रॉफिट मुझे उस वक्त तक हो चुका था।
एंड फर्दर क्योंकि एक्सपायरी का दिन था तो मैंने कोई ज्यादा एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश नहीं करी, अदरवाइज अगर यहाँ पर और मैं रुकता तो देखिए नेगेटिव प्राइस एक्शन बना था एंड काफी ज्यादा, इनफैक्ट मैं कहूंगा कि प्रॉफिट मेरा डबल हो सकता था। लेकिन बहुत अच्छा सिचुएशन होती है कि गैप क्रिएट होने के बाद में आप देखिए एक हायर लेवल पर जाता है, रेजिस्टेंस को टच करता है और उसके बाद जो गिरावट आती है वो गिरावट बहुत तेजी से पीई के प्रीमियम को बढ़ा सकती है। एंड वही होता है देखिए ऑप्शन बाइंग के लिए एक बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी कि आप शुरुआत के फर्स्ट हाफ में ही पैसे कमा के इंट्राडे सेशन से बाहर आ सकते हैं। तो यहां पर यह सिचुएशन है फ्लैट ओपनिंग के वक्त अगर आप देखें। इसके बाद अगर गैप डाउन होता है, मैं आपको कंडीशन बता रहा हूं, 100 पॉइंट से ज्यादा का गैप हो, चाहे अपसाइड में चाहे डाउन साइड में, तब इस टाइप का सिनेरियो आप बना सकते हैं कि इंट्राडे के अंदर गैप जरूर फिल होता है। याद रखिएगा मैक्सिमम केसेस में 70 टू 80% केसेस में 100 पॉइंट से ज्यादा का बड़ा अगर गैप क्रिएट होता है तब वो गैप फिल होने की पूरी टेंडेंसी रखता है इंट्राडे के अंदर ही, भले ही वो 50% कवर हो जाए, भले ही वो 80% कवर हो जाए, या फिर आज की तरह 90-95% कवर होता हुआ दिखाई दे। तो इस टेंडेंसी के हिसाब से वेट करके ट्रेड करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर देखिए 17,760 से नीचे, यानी कि 17,680 या 660 के आसपास कहीं ओपनिंग होती है, तब इमीडिएटली nifty नीचे की तरफ जाएगा। आप तब कोई भी एक्शन नहीं लेंगे। 17,635 के लेवल से सपोर्ट लेके अगर वापस ऊपर की तरफ चलने लगता है एंड अपने ओपनिंग पॉइंट को भी ये ब्रीच कर देता है अपसाइड में, तब हम लोग यहां पर कॉल बाय कर सकते हैं। हमें बहुत अच्छी तरीके से दिखाई दे रहा है कि इंस्टीट्यूशंस बाय कर रहे हैं। इट मींस मार्केट में डाउनसाइड लिमिटेड है, मार्केट में जो सपोर्ट बने हैं वो बहुत अच्छी तरीके से एक्ट कर सकते हैं एंड इसलिए हम लोग ज्यादातर अपना जो स्ट्रैटेजी है वो बाइंग साइड में रखने की कोशिश करेंगे। तो अगर ये लेवल क्रॉस हो जाते हैं ओपनिंग लेवल, तो हम लोग यहाँ पर सीई बाय करके चल सकते हैं। एंड आई थिंक ये जो लेवल्स क्रिएट हुए हैं, यानी कि आज के जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है वो हमारे पास 17,777 के आ रहे हैं। ये ओपनिंग लेवल जो है यही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, यहां तक का टारगेट आपको देखने को मिल जाएगा अगर आप इस टाइप से पोजीशंस बनाते हैं। स्टॉप लॉस ठीक इस लेवल के ऊपर लगाएंगे। अगर यहां पर 100 पॉइंट से ज्यादा का गैप डाउन हो रहा है तो ये 17,635 के लेवल आपके स्टॉप लॉस के लेवल्स रहेंगे, याद रखिएगा। अगर हमारे पास में गैप अप होती है, गैप अप के सिनेरियो में क्या होगा कि देखिए अगर 850 के अबव हमें गैप अप मिल गई, यानी कि यहां कहीं गैप मिल गया, तो इमीडिएटली nifty ऊपर की तरफ जाने की कोशिश करेगा। नई सीरीज है, नया लॉन्ग बिल्डअप बना के हम लोग गए हैं। ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन है कि कल आपको बाइंग साइड में nifty शुरुआत के सेशन में जाता हुआ दिखाई दे। गैप अप भी मिल गया, सपोज कीजिए 100 पॉइंट्स का गैप अप मिल गया, उसके बाद और ऊपर की तरफ निकल रहा है, इमीडिएटली एक रेजिस्टेंस मिलेगा और फिर वहां से टकरा के नीचे आएगा। ओपनिंग लेवल अगर डिफेंड हो जाते हैं तब आपको वेट करना है, इमीडिएटली पीई बाय नहीं करना है, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया market is in buying trend, market का जो मेजर ट्रेंड चल रहा है वो बाइंग है।
उस कंडीशन में आपको मल्टीपल कंफर्मेशन की जरूरत होगी सेल साइड के अंदर कोई भी अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करने को लेके। तो अगर ओपनिंग लेवल पर कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन बने, इस टाइप का एक लो, लोअर हाई बन जाए, तब हम लोग पीई बाय करेंगे। अदरवाइज हम लोग पीई बाय नहीं करेंगे, बिकॉज उसका सबसे बड़ा कारण ये है क्योंकि मार्केट के अंदर जो बाइंग ट्रेंड है वो मोमेंटम भी क्रिएट कर रहा है। तो बहुत ही जल्दी इस गैप का 50% या उससे भी कम देखिए फुलफिल होने से पहले ही आपको यहाँ पर एक वापस से बाइंग आती हुई दिखाई दे सकती है। तो इंपॉर्टेंट लेवल तभी बनेगा जब यहाँ पर कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन बने। जैसे आज यहाँ पर आप देखिए, अगर आपने इस चीज को एनालाइज नहीं किया तो उसके बाद में जो नेगेटिव प्राइस एक्शन बना है वो इन लेवल्स के बाद में बना है। ये, ये लेवल जो था, ये वाला जो बेस लेवल था, ये एज ए रेजिस्टेंस काम किया। यहाँ पर पहले सपोर्ट का काम कर रहा था, फिर यहाँ रेजिस्टेंस का काम किया। तो काफी लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट किया और यहाँ पर शॉर्ट किया तो भी उनको देखिए इंट्राडे में काफी अच्छा प्रॉफिट मिला है। तकरीबन 17,720 पर शॉर्ट करने के बाद में या पीई बाय करने के बाद में ये जो बेस लेवल यहाँ पर तैयार हुआ है, इसको भी मैं मार्क करने की कोशिश करता हूँ, 17,650 का, 17,650 का। तो 70 पॉइंट्स का मूव तो बहुत ज्यादा इनफ माना जाता है अगर आपको मिल जाए। तो लास्ट के हाफ ट्रेडिंग सेशन से भी कम में 70 पॉइंट का मूव अगर ट्रैप करने को मिल रहा है प्योर कंफर्मेशन के साथ में कि आपने देख लिया नेगेटिव प्राइस एक्शन है, तो भी देखिए कोई खराब बात नहीं है, यहाँ पर आपको डेफिनेटली इसके अंदर पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो ये अलग-अलग सिनेरियो है, अलग-अलग सिचुएशन मैंने यहाँ पर आपके सामने डिस्कस कर दी है nifty की। Coming on to the bank Nifty, bank Nifty में सिचुएशन क्या है, देखिए डेली चार्ट्स पर same type of situation occur हो रही है कि यहाँ पर भी एक अपर रेंज है, एक लोअर रेंज है। ये भी इन दोनों में से जो भी रेंज ब्रेक होगी तब आपको एक बड़ा मोमेंटम मिल सकता है, तकरीबन थाउजेंड पॉइंट तक का भी मोमेंटम यहाँ पर आ, बनता हुआ दिखाई दे सकता है। अब सबसे बड़ी बात क्या है कि BANK NIFTY जो है अपने ऑल टाइम हाई के काफी नजदीक है 41,862 के। तो अगर यहाँ पर अपसाइड के अंदर ये आ, जो मदर कैंडल है ये ब्रेक होती है, क्योंकि इनसाइड कैंडल यहाँ पर भी बनी है, तो फिर देखिए यहाँ पर डेफिनेटली आपको आज, आई मीन कल या फिर आने वाले शुरुआती वीक के अंदर ये एक नए 52 वीक हाई तक पहुंचता हुआ दिखाई दे सकता है। ऑल टुगेदर मैंने दो लाइंस मार्क करी थी, आपको याद होगा। तो ये राइजिंग वेज चैनल पैटर्न का फॉर्मेशन था, इसके ऊपर पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से ये BANK NIFTY जो है कवर करता हुआ नजर आ रहा है, तो इसलिए ज्यादा चांसेस हैं कि इसके ऊपर निकल सकता है। बट आपको दिमाग में रखना क्या है कि अभी भी जो गैप क्रिएट हुआ था वो गैप इंटैक्ट है, तो ये गैप अगर फिल होने के लिए आएगा तो इसके लिए सपोर्ट मार्क करना बहुत ज्यादा जरूरी है और ये गैप फिल हो सकता है। तो इन केस 41,000 आपके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकते हैं। तो कोई भी पोजीशन ले 41,000 का एसएल जरूर लगाइएगा, तभी यहाँ पर कोई पोजीशन बनाइएगा। अब मैं बात कर लेता हूं देखिए 15 मिनट कैंडलस्टिक चार्ट पर, एंड BANK NIFTY के अंदर सिचुएशन जो है वो डाउन साइड में कम और अप साइड में ज्यादा दिखाई दे रही है।
अगर आप देखें दोनों चार्ट्स को कंपेयर करके तो आपको दिखाई भी दे जाएगा। ये देखिए इस इस टाइप की सिचुएशन आज BANK NIFTY में रही है। रिकवरी यहाँ पर कम भले ही आती हुई दिखाई दी है, लेकिन ऑल टुगेदर अगर आप देखें तो इस गिरावट के बाद भी यहाँ पर जो एंड हुआ है मार्केट सेशन वो एक पॉजिटिव साइड में होता हुआ दिखाई दिया है। और इस इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन की जो रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर ही यहाँ पर क्लोजिंग मिली है, जो अगेन यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी दिखा रहा है कि आपको BANK NIFTY इसके ऊपर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो 41,335 की क्लोजिंग आपके सामने आ जा रही है इन लेवल्स के आसपास। अब यहाँ से ऊपर ये एक देखिए रिजेक्शन का एरिया है, ठीक है, ये एक रेजिस्टेंस का एरिया है जो इमीडिएट रेजिस्टेंस है, यानी कि इकतालीस हजार तीन सौ पैंतीस पर एक इमीडिएट रेजिस्टेंस डेवलप हो गया है। इसके ऊपर अगर गैप अप खुलता है तो हमें याद रखना है कि देखिए एक और रेजिस्टेंस यहां पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। 41,500 के ऊपर साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस बनेगा, ये यहां से टकरा के डेफिनेटली नीचे आ सकता है, इसलिए इमीडिएटली सीई बाय करने की गलती हम लोग नहीं करेंगे। या तो हमारे पास यहाँ एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन बन जाए तब हम लोग सीई बाय कर सकते हैं, डेफिनेटली बाय करेंगे। एंड उस कंडीशन में 41,862 जो एक्चुअली में 52 वीक हाई है BANK NIFTY का, वो हमारे टारगेट्स हो सकते हैं। तो ये लाइन एक बेस का काम करेगी। 41,500 अगर एक तरीके से इसके ऊपर दो तीन कैंडल बन जाती है 15 मिनट कैंडलस्टिक चार्ट पर, तो फिर ये रेजिस्टेंस एज ए सपोर्ट काम करेगा और हमारा टारगेट क्लियरली साढ़े तीन सौ पॉइंट अपसाइड में होगा 41,862 का। इनकेस अगर ये नीचे की तरफ ब्रीच हो जाता है वापस से, देन अगेन देखिए नीचे की तरफ यहां पर आकर सपोर्ट ले सकता है। एंड मुझे नहीं लगता किसी भी सिचुएशन में कि आज के जो लो लेवल्स हैं वो यहां पर ब्रेक होने जा रहे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली अगर मार्केट में कोई सेगमेंट बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहा है तो स्टिल वो एक बैंकिंग सेक्टर है जो यहां पर हर एक इंपॉर्टेंट नियरेस्ट सपोर्ट के ऊपर सपोर्ट लेके और वापस से अपसाइड के अंदर रैली दिखा रहा है। तो यहां पर nifty से भी ज्यादा स्ट्रांग बाइंग ट्रेंड है। तो इस बाइंग ट्रेंड को अगर आप प्ले करेंगे तो आपको 41,862 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। अगेन हमें देखिए अपसाइड के अंदर ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, काफी सारी चीजें क्लियर है। हमें बात करनी है कि अगर इन लेवल के नीचे गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग के बाद निकलता है तब हम यहां पर पीई बाय करेंगे इन लेवल के नीचे। एंड इमीडिएटली इन लेवल के नीचे आपके पास में टारगेट बहुत बड़ा नहीं है। आप ये देखिए पहले रेजिस्टेंस का जो काम हो रहा था प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन पे वो सपोर्ट की तरीके से एक्ट होता हुआ दिखाई दिया है। तो ये लेवल प्रिसाइजली मैं मार्क करने की कोशिश करूंगा तो 41,025 पॉइंट्स के आते हुए नजर आ रहे हैं। तो 41,000 के ही लेवल्स हैं, यानी कि मैंने जो भी आपको डेली चार्ट पर बताया 41,000 का एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो इससे हम क्या कंक्लूड कर पा रहे हैं कि 41,000 जब तक डाउन साइड में नहीं निकलता तब तक, और ये जो लेवल है, ये जो हमारे पास आज के हाई लेवल से, आई मीन जो प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल है यानी कि 41,500 के, जब तक इन दोनों के बीच में ही BANK NIFTY रहेगा तब तक आपको BANK NIFTY में कोई भी इंपॉर्टेंट मूव नहीं देखने को मिल सकता। इसके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पर बाइंग साइड में मोमेंटम मिलेगा, इसके नीचे निकलता है तब आपको यहाँ पर सेल साइड में मोमेंटम मिलेगा। तो ट्रेड लेना अच्छा होगा अगर आप इन दोनों लेवल का वेट करें निकल जाने का। इन बिटवीन आपको इसी टाइप के स्लो मूव्स देखने को मिलते रहेंगे जहां पर कोई बहुत बड़े टारगेट आप हासिल नहीं कर सकते।
This is all about Nifty and bank Nifty and overall जो सिचुएशन इस वक्त मार्केट्स की दिखाई दे रही है उसकी कि अब मार्केट कहाँ जा सकते हैं। तो I think ये सारे पॉइंट्स आपको समझ में आ गए होंगे। ऑप्शन चेन पर हम लोग आज नहीं जाएंगे because अब नई जो सीरीज शुरू होगी कल हम लोग देखेंगे फ्राइडे के ऊपर कहाँ डेवलपमेंट हो रहा है, लॉन्ग बिल्डअप का कहाँ शॉर्ट बिल्डअप बन रहा है, उसके हिसाब से संडे इवनिंग की जो nifty वीडियो होगी उसके अंदर मैं डिस्कस करूंगा। टिल then इस वीडियो को आप देखिए, समझिए, प्राइस एक्शन को समझने की कोशिश करिए एंड then कल की तैयारी कीजिए ट्रेड लेने की। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों। मिलूंगा बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.